हरे कृष्णा क्लास टेन, कैसे हैं आप सभी? आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने फेवरेट चैनल GYAANI KEEDA में। किसी भी चीज में नहीं रहती पीड़ा if you follow GYAANI KEEDA। One shot का लेक्चर हम लोग कर रहे थे यहाँ पर और बहुत सारे चैप्टर्स हम लोगों ने कर लिए, काफी बड़े बड़े चैप्टर लाइक ट्रायंगल्स हो गया, आपका ट्रिग्नोमेट्री हो गया, ये सारे चैप्टर्स हमने कर लिए। आज हम करने वाले हैं एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री का वन शॉट। देखो सिंपल ध्यान से समझना इस बात को, जो ट्रिग्नोमेट्री है वो हमारा एल्जेब्रिकल पार्ट है, मतलब कैसे हमें ट्रिग्नोमेट्री रेशियो को यूज करना है उसका प्रॉपर एल्जेब्रा हमने सीखा है। लेकिन डेली लाइफ में कहाँ पर ट्रिग्नोमेट्री का इस्तेमाल होता है, अगर आपको याद होगा मैंने कहा था ट्रिग्नोमेट्री का मतलब होता है जहां पर हम बहुत सब बड़े बड़े ऐसा ब्रांच है मैथमेटिक्स का जहां पर हम हाइट, ऊंची ऊंची हाइट और लंबे लंबे डिस्टेंस को नापते हैं। तो हमने केवल एल्जेब्रिकल पार्ट सीखा था ट्रिग्नोमेट्री में। आप कहोगे सर हमें तो कोई काम नहीं आया, आपने कहा था ट्रिग्नोमेट्री का मतलब ये होता है, बट अब जो मैंने मतलब बताया था चैप्टर नंबर 8 में कि बड़े बड़े हाइट और डिस्टेंस को नापा जाता है, तो आज हम लोग सीखेंगे किस प्रकार से ट्रिग्नोमेट्री का मदद करके हम लोग हाइट और डिस्टेंस को नापते हैं। मैंने कहा था देखो ट्रायंगल्स के अंदर भी काम किया जा सकता है और सेम ही काम ट्रिग्नोमेट्री के अंदर भी किया जा सकता है। आप सबसे निवेदन है और या एक रिक्वेस्ट समझ लो कि अगर आप लोगों को ट्रिग्नोमेट्री टेबल याद नहीं है या सही से ट्रिग्नोमेट्री नहीं देखी है तो आपको चैप्टर समझ तो आ जाएगा, लेकिन आप ना फिर निर्भर रहोगे उस टेबल के ऊपर, बार बार टेबल को देखना पड़ेगा, फिर कार्य करना पड़ेगा। इसलिए उचित होगा अगर आप लोग जो है टेबल को याद कर लो तो फिर कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। अगर आप चैनल पर नए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आपसे विनती है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अपने सारे फ्रेंड में जो है शेयर करना। और इस चैप्टर के बाद हम लोग इसके 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी करेंगे, इसको सुपर 30 के नाम से दिया गया है। हर चैप्टर के सुपर 30 मैंने आपको कराए आपके, अ, मिड टर्म पे या यूटी में बहुत काम आए हैं, बहुत बच्चे मुझे थैंक यू बोलते हैं, सुपर 30 काफी ज्यादा यूजफुल है। और यहां से याद रखना आपके प्री बोर्ड और मिड टर्म और बोर्ड में भी एज इट इज क्वेश्चन उठ के आएगा, तो सुपर 30 याद से कर लेना है। तो ज़्यादा, अ, कीमती समय आपका बर्बाद नहीं करूंगा। मेरा नाम दीपक, आप देख रहे हो GYAANI KEEDA। Let get started. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट होता है इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन अगर आप समझ गए तो पूरी कहानी आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाने वाली है। चलो कुछ केस बनाते हैं यहाँ पर और मैं आपसे कुछ सवाल पूछता हूँ, फिर बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होने वाला, फिर हम आगे एक्सरसाइज की तरफ चलते हैं, ठीक है। मान के चलो हमारे पास क्या है, एक, अ, आप लोगों को काफ़ी अच्छा रिजल्ट आया है ना, उसके बाद जो है आप सभी को कुतुब मीनार जो है घूमने के लिए लेके गया जाया गया, ठीक है। अब आपको ये बताओ किन किन बच्चों ने कुतुब मीनार को देखा, मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, किन किन ने नहीं देखा, प्लान करा जाने का वो भी अपना बताना, ठीक है। तो मान लो हमारे पास क्या है, कुतुब मीनार है और ये मान लो ज़मीन हमारे पास, और ये दादा ई का हो गया, ठीक है। तो मान लो हमारे पास क्या है, ये हो गया आपके पास कुतुब मीनार और ये हो गई हमारा जिस ज़मीन के ऊपर कुतुब मीनार खड़ा है, बस ज़मीन तो चाहिए ना। तो मान लो हमारे पास ये ए है और ये बी है और ये मान लो 90 डिग्री का एंगल बना रहा है और सी पॉइंट हमारे पास एक पॉइंट है जहां पर आप ही में से कोई एक छात्र जो है वो खड़ा है। तो मान के चलो हमारे पास क्या है, रोहित। अगर कोई रोहित नाम का बच्चा जो है इस वीडियो को देख रहा है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें, यस सर मेरा नाम रोहित है, ठीक है। अब यहाँ पर इसकी आंखें होंगी सुंदर सुंदर सी, ये लो सुंदर सुंदर आंखें बना रही। अभी अपनी सुंदर सुंदर आंखों से मान लो कुतुब मीनार के जस्ट ऊपर जो है कोई चीज रखी हुई थी ए पॉइंट पर, और इसने जो है यहाँ से इसको देखा, क्या किया इसने, यहाँ से इसको देखा, बोलो बात समझ आई, देखा। अब देखा है, ये हमारे पास क्या है, इसको बोलते हैं हम लोग Observer. क्या बोलते हैं भाई, ये ऑब्जर्व कर रहा है तो Observer हो गया। यहाँ पर इसने देखा किस चीज को, तो उसको हम बोलते हैं ऑब्जेक्ट। क्या बोलते हैं बोलो, ऑब्जेक्ट हम लोग यहाँ पर बोल देते हैं। क्लियर है तक, ठीक है। अब हमारे पास ध्यान रखना, जो भी लाइन इस आँखों से लेकर स्ट्रेट लाइन जो कि Observer से लेकर ऑब्जेक्ट तक को कनेक्ट करती है, उसको हम बोलते हैं line of sight. क्या बोलते हैं, line of sight, दृष्टि की लाइन है ना, जो भी है line of sight जो है हम लोग इसको कह देते हैं, है ना। हमने देखो सिंपल सी बात है, ट्रिग्नोमेट्री में पढ़ा था कि ट्रायंगल के अंदर जानना, अभी ट्रायंगल तो लग रहा कहीं से भी, तो ये क्वाड्रिलेटरल लग रहा है। अगर मान लो मैं इस इंसान को एक स्ट्रेट लाइन मान लूँ, ये एक स्ट्रेट लाइन मान लो, ये तो क्या है क्वाड्रिलेटरल बन रहा है भाई, ट्रायंगल तो बना नहीं। तो हम करते क्या है, जो आपके पास ये आँखों से जहाँ से ऊपर देख रहे हैं यहाँ से एक लाइन खींचते हैं, इसको हम बोलते हैं horizontal line. क्या बोलते हैं बोलो, साथ साथ में बोलते चलो, हम बोलते हैं horizontal, horizontal line हम लोग बोल देते हैं, ठीक है। मतलब जो, जो भी इंसान देख रहा है उसकी आँखों ठीक सामने जो लाइन, एक लाइन होती है उसको हम लोग horizontal line बोलते हैं। मान लो मेरे पॉइंट को डी नाम दिए और इस पॉइंट को मैंने यहाँ पर ई नाम दिया है, यहाँ पर भी 90 डिग्री एंगल बन रहा होगा। अब हमारे पास ट्रायंगल बन चुका है। अब line of sight और ये horizontal line के बीच में कोई ना कोई एंगल बना, लेट सपोज जो एंगल थीटा है, और इस थीटा को हम लोग बोलते हैं angle of elevation. क्या बोलते हैं, angle of elevation हम लोग बोलते हैं। एलिवेट का मतलब ऊपर की तरफ है ना, है ना, एलिवेटर सुना ना, ऊपर ले, नीचे ले जाना, ऊपर ले जाना, है ना, तो उसको हम क्या बोलते हैं, angle of elevation. तो angle of elevation क्या है, it is the angle between the line of sight and the horizontal line. तो जिस केस में आपका ऑब्जेक्ट ऊपर हो और आपका Observer नीचे हो और नीचे से ऊपर देखा जा रहा हो, तो देखने वाली जो लाइन है उसको line of sight बोलते हैं, ठीक है। और ये सामने आपका horizontal line होता है, horizontal line और line of sight के बीच जो एंगल बनता है ऊपर की तरफ देखने वाला, उसे हम बोलते हैं angle of elevation बोलते हैं। पूरे उसमें देखो, जो अगर बिल्डिंग का जिक्र क्या होगा, किसी इंसान का जिक्र क्या होगा, किसी भी चीज़ का जिक्र अगर क्या होगा, झंडा कुछ भी जिक्र क्या होगा, हम सबको स्ट्रेट लाइन से ही डिनोट करेंगे। अब यहाँ कुतुब मीनार तो बनाने बैठेंगे नहीं, हम कलाकार तो है ही नहीं, तो इसलिए हमारे पास क्या है, सारे के सारे जो भी ऑब्जेक्ट इसमें दर्शाए जाएँगे हम सबको स्ट्रेट लाइन से ही हम लोग जो है नापेंगे। बोलो बात समझ में आ गई? बिल्कुल अच्छे से मेरे ख्याल से आप सभी को समझ में आ चुकी है, ठीक है। ओके, अब ध्यान सुनिएगा, अब ध्यान सुनिएगा। अब नेक्स्ट केस में मान के चलो हमारे पास क्या हो रहा है कि सेम यहाँ से इतना समझ में आ गया। अब मान लो मेरे पास कोई ना इस तरीके का, आ, मान लो कुछ भी एक ना नदी के किनारे, ये मान लो नदी है, ये यहाँ से यहाँ तक नदी है और नदी के किनारे जो है एक बिल्डिंग है, ठीक है। मैंने कहा स्ट्रेट लाइन से हम दर्शाएँगे सब चीज़ को, तो मान लो ये पी है हमारे पास, ये क्यू आर है और ये हमारे पास क्या है, नदी है और नदी के उस पार एक गमला रखा हुआ है, मान लो आर पॉइंट पे गमला रखा है और पी पॉइंट पे एक Observer इसको ऑब्जर्व कर रहा है, बोलो Observer, और आर पॉइंट पे गमला रखा है, तो अब की बार ऑब्जेक्ट आपका नीचे की तरफ हो गया, तो देखने वाला ऊपर है और जो ऑब्जेक्ट है वो आपका नीचे है, ठीक है। तो यहां से अगर मैं देखूंगा तो इस तरीके से देखूंगा तो क्या बोलेंगे इसे, बोलो नाम दो इसका यार, इसको हम बोलेंगे line of sight, अभी समझाता मैंने। तो ये हमारे पास हो गया line of sight. अगर आपको याद होगा मैंने कहा था जो दृष्टि होती है, जो आंखों से हम देखते हैं, ठीक सामने उसका होता है horizontal line. तो आपकी केस में आपका horizontal line क्या होगा, ये जो है आपका horizontal line बनने वाला है, ठीक है। इसको नाम दो, क्या बोलेंगे हम लोग, horizontal line हम लोग बोल देंगे। तो एंगल क्या बनता है, हमेशा horizontal line और line of sight के बीच में एंगल बनता है। तो आपकी जो एंगल हमारे पास बनेगा थीटा, इसको हम बोलेंगे angle of depression, बोलो angle of depression, ठीक है। इसलिए कहते हैं जीवन में हमेशा ऊपर देख के चलना चाहिए। जिंदगी में जो व्यक्ति हमेशा ऊंचा सोचता है, ऊपर देख के चलता है, वो हमेशा एलिवेट करता है, angle of elevation बनाता है। और जो व्यक्ति नीची चीजों को देखता है, नेगेटिव बातों को देखता है, हमेशा छोटा सोचता है, नीचे की तरफ देखता है, वो दर्शाता है कि वो व्यक्ति किसमें, डिप्रेशन में है। तो ये याद करने का तरीका, अगर नीचे देख रहा हूं मैं, हाय यार डिप्रेशन में हूं, और ऊपर देख के चल रहा हूं, इसका मतलब क्या, एलिवेशन है, मेरी जिंदगी में एलिवेट है, ठीक है। तो आपको बहुत आसान तरीके से मैंने आपको बताया, अगर व्यक्ति नीचे से ऊपर देख रहा है तो angle of elevation, ऊपर से नीचे देख रहा है तो angle of depression, क्योंकि नीचे देखना हम डिप्रेशन में दर्शाता, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आप सभी प्यारे प्यारे बच्चों को ये बात समझ में आ गई है। अगर सबको डिप्रेशन और एलिवेशन पे अंतर समझ में आ गया है तो प्लीज जो है वीडियो को लाइक करके एक सुंदर सा कमेंट जरूर करना कि यस सर हमें समझ में आ रहा है। अब ध्यान सुनना, ये जो horizontal line है और ग्राउंड है हमेशा आपस में पैरेलल होते हैं। हमें जो एंगल है वो ट्रायंगल के अंदर चाहिए होता है, बट ये एंगल तो ट्रायंगल के बाहर है, एक्सटीरियर एंगल बन रहा है। इसका मतलब क्या, हम इसको अंदर लाने की कोशिश करेंगे। तो देखो जेड बन रहा है, जब कभी भी दो लाइन, ये लाइन इसके पैरेलल है, जब दो लाइन आपस में पैरेलल होता है तो जेड बनाता है, तो इसको हम बोलते हैं ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल। तो ये वाला जो एंगल है वो इसके बराबर हो जाएगा। तो भले ही आपका फिगर इस तरीके से बनेगा, बट एंगल आपको अंदर ही लिखना होता है। इस chapter में सबसे महत्वपूर्ण जो चीज है वो है आपका विजुअलाइजेशन। अगर मान लो क्वेश्चन ने बोला है कि आपके सामने एक बिल्डिंग है और बिल्डिंग के ठीक सामने टावर है और बिल्डिंग के टॉप से टावर के टॉप में देख रहा हूं, तो ये सब विजुलाइज होना चाहिए। हाँ भाई, बिल्डिंग टावर छोटी होती है, टावर लंबा होगा, यहाँ से कोई व्यक्ति देख रहा होगा, हमें व्यक्ति को भी स्ट्रेट लाइन से दिखाना है, टावर को भी स्ट्रेट लाइन से दिखाना है, बिल्डिंग को भी स्ट्रेट लाइन से दिखाना है। तो सारा जो खेल है वो विजुअलाइजेशन का है। विजुलाइज करने के बाद आपको अपनी विजुअलाइजेशन को जो है कॉपी के फॉर्म पे लिखना होगा, कॉपी में लिखना होगा, डायग्राम के फॉर्म पे, और एक बार डायग्राम बन गया उसके बाद ये पूरा chapter बहुत ही आसान लग गया। ये बात मेरे ख्याल से आप सभी को समझ में आ चुकी है, ठीक है। अब इसमें कुछ ज़्यादा नहीं है समझने वाली चीज़ें। अब हम सीधा क्वेश्चंस पे आते हैं। मैं आपको समझाता हूँ किस प्रकार से आपको चीज़ें समझना है, करना है क्वेश्चंस को। धीरे धीरे जैसे जैसे हम आप आगे बढ़ोगे, है ना, और वैसे आपको जो है समझ होती रहेगी और chapter जो है आपके मुट्ठी पे ज़रूर होगा। चलिए, तो पहला क्वेश्चन ये रहा आप सभी के स्क्रीन के ऊपर, बहुत ध्यान से सुनेगा, मैं बहुत धीरे धीरे सिंपल भाषा में बताने का पूरा प्रयास करने वाला हूँ, ठीक है।
क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसमें डायग्राम बना बनाए, खुशनसीब है हम लोग, जिसमें नहीं होगा उसमें बनाएंगे भी। A circus artist is climbing a 20 metre long rope. Visualise भी करना साथ में, ठीक है, आपकी पावर बढ़ेगी। अ सर्कस आर्टिस्ट है जो कि 20 मीटर लंबी रस्सी पर चल रहा है। अब जैसे ही हमने बोला 20 मीटर लंबी रस्सी, या तो रस्सी ऐसे होगी तो हमने देखा इसके ऊपर चलते हैं। किन किन बच्चों ने देखा है कि सर्कस में ना एक पतली रस्सी के ऊपर चल रहे होते हैं हाथ में डंडा लेके, तो या तो एक सीधी रस्सी हो सकती है या फिर इस तरह ऊपर की तरफ रस्सी होगी, है ना, नीचे की तरफ रस्सी, ऊपर नीचे तो कोई होगी नहीं, जमीन तो रख के चलेगा नहीं, तो दो ही केस बनता है, तो सामने होगी या ऊपर की तरफ होगी, ये ऐसे करके चढ़ेगा, ठीक है। Sorry, which is tightly stretch and tied from top of vertical pole. Clear हो गया। ये हमारे पास क्या एक वर्टिकल पोल है, ए बी पोल है, और यहां पर बांधा गया और टाइट खींच के इसको ग्राउंड पे बांधा गया, मतलब ये आपका एसी जो है ये क्या है, रोप है, ठीक है। Find the height of the pole, ये जो पोल ए बी है हमें ए बी बताना भाई, ए बी क्या निकल के आएगा, ठीक है। If angle made by rope with the ground level is 30 degree, अगर हमारे पास जो रोप है, जो रस्सी है और जो ग्राउंड है ये आपका 30 डिग्री का एंगल बना रही है, तो हमें ए बी बताना है। तो देखिए ध्यान सुनना कि हमें किसी भी ट्राइंगल पे अगर आपके पास एक एंगल हो और एक साइड पता हो तो हम बाकी के दो साइड्स बड़े आराम से निकाल सकते हैं, उसको बताने वाला हूं मैं कैसे, ठीक है। देखो ध्यान से, हमारे पास छह ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो दे रखा है, ठीक है। वैसे तो आपकी मर्जी है, कोई सा भी रेशियो ले सकते हो अपनी नीड के आधार पर, लेकिन कोशिश करना साइन, कॉस और टेन पे बनाओ। फॉर एग्जांपल देखो, एंगल के ठीक सामने आपको होता है परपेंडिकुलर होता है, ये परख होनी चाहिए। एंगल के साथ आपका बेस होता है और ये आपका हाइपोटेनस होता है। ये सारी बातें मैंने ट्रिग्नोमेट्री में बहुत डिटेल में बताई है। अगर आपको ट्रिग्नोमेट्री में दिक्कत आती है, अगर आपने नहीं देखा तो वन शॉट का लेक्चर अवेलेबल है, बहुत बच्चे फायदा उठा रहे हैं वन शॉट के लेक्चर से, फ्री ऑफ कॉस्ट लेक्चर है, आप लोग देखिए, अपने फ्रेंड को शेयर कीजिए जिसको भी दिक्कत आती है, ठीक है। ओके, तो ध्यान सुनना, हमें ना पी निकालना है, ए बी निकालना है और ए सी दे रखा है, तो हमने रेशियो लेना है। कैसे रेशियो लेना है, एक हम बोलेंगे इन ट्रायंगल, हम इन ए बी सी ट्रायंगल पे काम करने वाले हैं और हमें ए बी की आवश्यकता इसको निकालना है और ए सी हमें दे रखा है, ये लिख लिया हमने। अब क्या रेशियो बना, देखो आप ए सी ऊपर कर सकते हो, ए बी नीचे, आपकी मर्जी है, है ना। हमेशा पर मैं क्या बोलूंगा, हमेशा कोशिश करो कि साइन बने, पापा बोले पप्पू हरी हरी बोल, या तो आपका साइन बने पी अपॉन एच बने या बी अपॉन एच बने या पी अपॉन बी, हमेशा प्रयास करो क्योंकि इनकी वैल्यू अक्सर मैंने देखा बच्चों को याद रहती है। इसलिए अगर आपको पूरी टेबल याद है तो आपकी मर्जी, आप एच ऊपर कर लो, पी ऊपर करो, कुछ भी ऊपर नीचे कर लो, छह जो रेशियो होते हैं कुछ कुछ निकल के आएगा ही आएगा। तो मैंने बताया आपको ए बी मैंने जो निकालना है और ए सी जो दे रखा है, क्या बना भाई, पी हमारे पास निकालना है और एच दे रखा है तो पी अपॉन एच बन गया, और पी अपॉन एच होता है साइन, और एंगल कितना है 30 डिग्री, तो साइन 30 डिग्री निकल के आगे। बहुत ही सिंपल है।
अब ए बी हमें निकालना है, ठीक है, और ए सी जो है हमें ट्वेंटी दे रखा है, और साइन थर्टी क्या होता है, वो होता है आपके वन अपॉइंट में टू। टेबल याद होना बहुत जरूरी है, वरना ट्रिग्नोमेट्री में मैंने ट्रिग्नोमेट्री टेबल याद करने का बहुत ही शॉर्ट ट्रिक बताया। ऐसा ट्रिक आपके पूरे यूट्यूब ने किसमें आपको नहीं बताया होगा, वो ट्रिक याद से देख लेना। चुटकियों में जो है बिना टेबल बनाए आप लोग इसको याद कर सकते हो। तो टू टेन या ट्वेंटी हो गया हमारे पास, तो ए बी जो है कितना आ गया, टेन वन या टेन मीटर निकल के आ गया। तो हाइट ऑफ द पोल जो है वो टेन मीटर निकल के आ चुका है। पूरे के पूरे चैप्टर हम सिर्फ यही कर रहे होंगे, रेशियो ले रहे होंगे। तो दो ही प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं, एक तो सिंगल ट्रायंगल वाला जो कि अति आंसर, अ, आसान होता है, और एक बनता है हमारा डबल ट्रायंगल वाला। तो डबल ट्रायंगल पे दो अलग-अलग केस बनते हैं, दो इक्वेशंस टाइप की बनती है, सॉल्व करते हैं आंसर आता है। सिंगल ट्रायंगल में बस एक ही में आंसर आ जाता है। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान सुनिएगा, कुछ क्वेश्चन को बिल्कुल ध्यान से प्रयास करो। अब मान लो ये क्वेश्चन आपने देखा पहला वो अच्छे समझ में आ गया, तो इसको और समझो, फिर तीसरे क्वेश्चन का प्रयास खुद से करना, ठीक है। A tree breaks due to storm and the broken part bent so that the top of tree touch the ground, making angle 30 degree with the dist-, uh, with it. अच्छा अच्छा अच्छा, विजुअलाइज करो, एक पेड़ था हमारे पास, ठीक है, सुनना ध्यान से, एक हमारे पास ये पेड़ है, इसको नाम देते हैं हमने ए बी, ठीक है। अब सिंपल सी बात है, जब कभी भी जिंदगी में मुश्किल आए ना, या कभी आपको ऐसा लगे कि यहाँ झुक जाना चाहिए, तो वहां पर अवश्य हमें झुकना चाहिए। जिस प्रकार आंधी पे जो वृक्ष नहीं झुकता वो टूट जाता है, उसी प्रकार जरूरत पड़ने पर हमें हमेशा झुकना आना चाहिए, वरना हम भी टूट जाएंगे। तो यही गलती इस पेड़ ने करा, बहुत तेज हवा चल रही थी, जो पेड़ तो अपने हिसाब से झूल झाल के अपना ऐसे टेढ़े मेढ़े हो गए, उन्होंने हवा को बड़े आराम से टाल दिया, भाई झुक के सम्मान किया, आप निकल जाइए। पर जो अकड़ खड़ा हो गया, मैं नहीं जाने दूंगा, उसको टूटना ही होता है। तो मान लो सी पॉइंट से जो है ये वृक्ष की टहनी जो है वो टूट के धरा पर गिर पड़ी, ठीक है। तो ये हमारे पास इस तरीके से निकल के आ गया, ठीक है, बोलो बात समझ में आई है ना। अब इसने क्या बोला, मान लो ये पॉइंट है वो डी पॉइंट पे आके गिर गया है और ये पूरा ए बी जो है वो क्या है, ट्री है। अब इसने बोला कि ग्राउंड मेकिंग एंगल 30 डिग्री, जो टूटा हुआ पार्ट है और जो ग्राउंड है ये 30 डिग्री का एंगल बना रही है। With it the distance between the foot of the tree, tree का फुट बी है, ठीक है, and the point where the top touch, और जिस पॉइंट पे टॉप टच कर रहा है वो आपका 8 मीटर दे रखा है। Find the height of the tree, पूरे पेड़ की हमें हाइट को निकालना है। अब ध्यान सुनना, ध्यान से सुनना, जो एसी पार्ट है वही तो आपका सीडी पार्ट है, बोलो हाँ बिल्कुल सही बात है। हमने बोला भाई लेट मान लो बीसी को मैंने एक्स मान लिया, क्या मान लिया, बीसी को मैंने एक्स मान लिया, और मान लो सी डी जो है वो ए सी के बराबर है, इसको हमने वाई मान लिया, क्या मान लिया, वाई मान लिया, ये भी आपका वाई हो गया। तो हाइट ए बी जो है क्या हो जाएगा, एक्स प्लस में वाई निकल के आ जाएगा। तो हमें क्या करना है, एक्स की वैल्यू निकालनी है, Y की वैल्यू निकालनी है और दोनों को जोड़ देना है और आंसर हमारा निकल के आ चुका है। तो अभी मैंने पीछे आपको सिखाया है किसी भी ट्राइंगल पे अगर हमें एक साइड दे रखा हो, एक एंगल दे रखा हो, तो आप बाकी के दो साइड बड़े आसान तरीके से निकाल सकते हैं। तो वही हम प्रयास करेंगे। तो एंगल के ठीक सामने हमारे पास पी होता है और एंगल के साथ बेस होता है और ये हमारे पास हाइपोटेनस होता है, ठीक है। तो हमें बी दे रखा है और हमें एच निकालना है, ठीक है। तो बी डी अपॉन पे सी डी है ना, हम लिखेंगे in triangle B C D लिखना जरूरी है, ठीक है। B D upon C D. अब बी अपॉन पे एच क्या बना, ये होता है कॉस, और एंगल कितना थर्टी, तो कॉस थर्टी डिग्री निकल के आ गया। अब बी डी हमारे पास एट है और सी डी हमारे पास वाई है, और कॉस थर्टी कितना होता है, रूट थ्री अपॉन पे टू निकल के आता है, क्रॉस करेंगे तो सिक्सटीन बराबर में आ गया वाई रूट तीन, और वाई जो है वो कितना आ गया सिक्सटीन अपॉन पे रूट तीन मीटर निकल के आ गया। नीचे रूट नहीं रखते, बाकी अभी हमें ऐड भी करना तो लास्ट में एक साथ रेशनलाइज कर देंगे, ठीक है। चलो अब फिर से हम बोलेंगे again in triangle B C D हम काम करेंगे। हमने बोला भाई सिंपल सी बात है, हमें पी निकालना है, ठीक है, बी सी, और हमें बी डी दे रखा है, और बी डी में दे रखा है, कितना आ गया हमारे पास, तो बना पी अपॉन पे B, P upon B ten बनता है, तो टेन थर्टी निकल के आ गया। देखो अगर आपको ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यूज याद होंगी बहुत आसान और मजा आएगा, नहीं होंगी तो फिर वो ये बुक खोल के प्रैक्टिस करना, कोई दिक्कत नहीं, पर जब बार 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 करोगे अपने आप याद हो जाएगा, टेंशन की कोई बात नहीं, ठीक है। अब बी सी कितना आएगा हमारे पास, एक्स दे रखा है, और बी डी कितना है, एट दे रखा है, टेन थर्टी होता है वन अपॉन पे रूट थ्री, क्रॉस करेंगे एक्स रूट थ्री जो है वो एट के बराबर आ गया, और एक्स आ गया एट अपॉन पे रूट थ्री मीटर। तो हमने एक्स भी निकाल लिया है और वाई भी निकाल लिया है। अब बारी इन दोनों को जोड़ने का, तो हाइट ऑफ द ट्री जो है वो कितना आएगा हमारे पास, एक्स प्लस वाई, तो eight root upon root three, sixteen upon root three, जो कि आ गया हमारे पास आठ प्लस छः ट्वेंटी फोर अपॉन पे रूट थ्री। अब नीचे रूट रखना नहीं है, रेशनलाइज करना हमेशा आंसर रेशनलाइज करने के बाद ही जो है एग्जाम को प्रस्तुत करना है। तो हाइट जो कितना आ गया twenty four root three upon पे, अ, थ्री, इससे खत्म हो गया, तो आपका एट रूट थ्री मीटर जो है ये हाइट निकल के आ गया पेड़ की। बोलो बात समझ में आई? और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर सीबीएसई इस क्वेश्चन को आपके सामने रखती है। किस किस बच्चों को बहुत अच्छी तरीके से क्वेश्चन समझ में आ गया है और नया सीखने को मिल रहा है, बहुत आनंद आ रहा है, काफ़ी मज़ा आ रहा है, मुझे कमेंट बॉक्स में बताते ज़रूर चलेंगे। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट थ्री, ये आप सभी के स्क्रीन के ऊपर, बहुत ध्यान सुनना। अब हमें आगे बहुत कम क्वेश्चंस में डायग्राम देखने को मिलेंगे, तो हम अपनी विजुअलाइजेशन से जो है सारे डायग्राम को बना रहे होंगे। तो अब जो है आपकी बुद्धि की सही मायने में परीक्षा ली जाएगी। A contractor plans to install two slide for children to play in a park. आप देखो जैसे ही बोला ना कि स्लाइड, तो आपको याद आ गया होगा बचपन पे हम लोग क्या करते थे, याद है हम ऐसे चढ़ते थे ऊपर की तरफ, ठीक है, झूला होता था और वहाँ बैठते थे और सीधा नीचे जाते थे एकदम फिसलते फिसलते, और हमारा दोस्त पीछे से आ रहा होता था, कमर पे एकदम लात पड़ती थी, तो टप्पा खा के हम लोग <laughs> उल्ट पुलट करके आगे जा रहे होते थे, फिर ऐसे चलता रहता था। और कुछ तो ऐसे भी होते हैं महारथी जो कि पैदल पैदल चल के भी नीचे पहुंच जाते थे, मैं उन्हीं में से था, है ना। जो कौन कौन स्लाइड पे पैदल उतरा है, एक तो हम भगते हुए चढ़ते हैं एकदम तेजी में ऊपर, एक होता है ऊपर से हम चढ़ नीचे आते हैं। तो कौन कौन बच्चा ऊपर भी चढ़ा है, कौन कौन नीचे चढ़ा है और किस किस ने गेम खेला है, मुझे कमेंट बॉक्स में उत्तर देना, मुझे काफ़ी जो है मज़ा आएगा कि आप जो है अच्छे से मेरे साथ साथ विजुलाइज करके चीज़ों को समझ रहे हैं और जो मैंने पूछा है बताने का उसका आंसर भी जो है कमेंट बॉक्स में दे रहे हैं, ठीक है। तो कह रहा वही है, कॉन्ट्रैक्टर ने सोचा भाई दो झूले बच्चों के लिए पार्क में लगाने हैं। For the children below the age of five year. अब दो प्रकार झूले लगाए गए, एक हमारे पास वो बच्चे हैं जो कि पाँच साल से छोटे हैं, तो she prefer to have a slide whose top is at height of 1.5। तो उन्होंने सोचा भाई ज़्यादा ऊंचाई रखने की जरूरत नहीं है, छोटे बच्चे तो 1.5 मीटर का हाइट रखेंगे और जो इंक्लाइनेशन होगा है ना, ग्राउंड और जो झूले जिसमें फिसलते हैं, ये जो हमारे पास जो है वो उसने 30 डिग्री का एंगल रखा है। जबकि जो बच्चे बड़े हैं पाँच साल से ऊपर है, उसने जो है तीन मीटर हाइट रखी है और 60 डिग्री का इंक्लाइनेशन रखा है। तो बताओ स्लाइड की लेंथ क्या क्या होगी। तो आइए डायग्राम बनाते हैं। तो हमारे पास क्या है, एक डायग्राम इस तरीके से बनाया मैंने, है ना, और ये अपना हो गया, थोड़ा इधर हो गया, ठीक है, इस तरीके से, चलो थोड़ा आई कर लो, ठीक है, और झूला कंप्लीट इस तरीके से, ठीक है। तो नामकरण करते हैं, ये हो गया हमारे पास ए, ये हो गया बी और ये हो गया सी, है ना, और इस तरीके से, और हाइट रखा इसका 1.5 मीटर और जो एंगल है वो कितना दिया है, 30 डिग्री दे रखा है, ठीक है, ओके। एक और झूला हमारे पास दे रखा है, वो बड़े बच्चों के लिए, उसकी हाइट थोड़ी ज़्यादा है, इस तरीके से होगा, ठीक है, और एंगल भी जो है वो 60 का है, ठीक है, इस तरीके से, है ना। तो नाम इसको P Q R, P Q R देते हैं, और इसकी जो हाइट है वो तीन मीटर रखी गई है और जो एंगल बनाया है वो बनाया है साठ डिग्री का, ठीक है। हमें स्लाइड की लंबाई निकालना है, हमें यहाँ पर ए सी निकालना है, ए सी कितना होगा और साथ साथ में कितना प्यार है हमें पी आर भी निकालना होगा, ठीक है। बहुत ही आसान है, आप बड़े आराम से कर सकते हो, ठीक है। मुझे ए बी निकालना, ध्यान सुनना, तो मैं बोलूँगा in triangle A B C के ऊपर काम कर रहा हूँ। ए बी मुझे दे रखा है और मुझे बी सी को निकालना है। क्या बना देखो, एंगल के ठीक सामने परपेंडिकुलर होता है और एंगल के इधर बेस और ये आपका हाइपोटेनस। अभी मैं सारी बातें बता रहा हूँ, बाद में पी बी एच लिखूंगा नहीं, ये अपने आप को सोचना, ठीक है, फिर आप थोड़े से आगे बढ़ जाओगे। तो पी अपॉन एच हो गया, वो होता है साइन थर्टी। अब साइन थर्टी होता है वन अपॉन टू, है ना, तो ए बी वन पॉइंट फाइव है और बी सी हमें निकालना है। Sine thirty one upon two होता, क्रॉस करेंगे, बी सी जो है वो थ्री मीटर निकल के आ गया, तो बी सी कितना आ गया जो हमें निकालना था, ये हमारा, अरे बी सी थोड़ा निकालना था, ए बी अपॉन पे ए सी थोड़ा, सॉरी ए सी, ठीक है। तो समटाइम्स ये गलतियाँ हो जाती हैं, ठीक है, हम सही कर रहे होते हैं लेकिन कल लिख देते गलत है, ठीक है, ए सी, ठीक है। तो ए सी जो है वो हमारे पास थ्री मीटर निकल के आ चुका है। तो इसको यहाँ पर छोड़ता हूँ मैं, मिटाया तो जगह नहीं बचेगी राइट साइड पे, तो आप दूसरा ट्राइंगल लेते हैं, ठीक है। अब हम दूसरा ट्राइंगल ले लेते हैं, इसको मिटाओ, in triangle P Q R. एक काम करें, एक काम करें, मेरी बड़ी इच्छा हो रही है ना कि मेरे को देखना कि आप लोग को ये आया है या नहीं आ रहा।
तो ये जो क्वेश्चन है ना, ये आप खुद से मुझे करके कमेंट बॉक्स में बताओ जरा कितना आएगा। कमेंट में मुझे बताओ फटाफट से कि इस केस में प्यार कितना होगा, ठीक है। तो पी आर की वैल्यू क्या होगी देखते हैं कितने बच्चों को समझ में आ गया है। तो मुझे कमेंट बॉक्स में इसका आंसर ज़रूर देना। जाओ फटाफट से वीडियो को पॉज करो और कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दो। सेम वही करना आपने, आपने पी क्यू लेना है और पी आर लेना, तो पी अपॉन पे एच हो गया, अगेन आपका साइन सिक्सटी हो जाएगा। Sine sixty root three upon two होता है, पुट करके आराम से निकाल सकते हो। ज़रा सा पानी पीता है, पानी पीना बहुत ज़रूरी है, पानी पीने से नींद कम आती है और फुर्ती बनी रहती है। नेक्स्ट फोर, ये रहा आप सभी के स्क्रीन के ऊपर। The angle of elevation of the top of a tower from the point on the ground. अब सुनो ध्यान से, टावर है और एक ग्राउंड में पॉइंट लिया है, ठीक है। तो मान लो हमारे पास ये टावर है, अब टावर जमीन पे ही खड़ा होगा तो ग्राउंड ये हो गया। अब ग्राउंड पे कोई पॉइंट लिया है, मान लो ये पॉइंट लिया और ये टावर है, ए भी हमारे पास टावर है, ठीक है, और सी पॉइंट ग्राउंड में कोई पॉइंट लिया है, ठीक है, which is thirty metre away from the foot of the tower. अब टावर के फुट से सी पॉइंट जो वो तीस मीटर दूर है, ठीक है। जो angle of elevation बन रहा है वो थर्टी डिग्री का बन रहा है, ये एंगल कितना बन रहा है, थर्टी डिग्री का हमारे पास एंगल बन रहा है। Find the height of the tower, हमें टावर की हाइट निकालनी है। मान लो टावर की हाइट मैंने बोल दिया let height of tower A B is equal to मैंने एच मीटर मान लिया, ठीक है, समझ में आ गया। ओके, तो अब बात करते हैं हम लोग in triangle, in triangle A B C की बात करते हैं, ठीक है। ए बी मुझे निकालना है और बी सी मुझे दे रखा है, तो पी, अब ये एच मत लिख देना, एच हाइट माना, ठीक है। कुछ बच्चे एच को ना हाई, वो हाइपोटेंस वाला मान लेते हैं, अरे हाइपोटेंस ये होता है, यहाँ पर एच जो है हाइट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो पी अपॉन पे बी क्या होता है, टेन होता है, इक्वल टू टेन थर्टी निकल के आ जाएगा, ठीक है। अब ए बी हमारे पास एच है, बी सी को मैंने थर्टी माना हुआ है, ये वन अपॉन पे रूट थ्री हो गया, ठीक है। क्रॉस करेंगे, एच रूट थ्री जो है थर्टी के बराबर निकल के आएगा और एच आ गया thirty divide by root three. अब यहाँ पर छोड़ना तो है नहीं, रेशनलाइज करेंगे, रूट थ्री अपॉन पे रूट थ्री आ गया, तो एच जो है वो थर्टी रूट थ्री अपॉन पे, अब root three root three three होता है, ठीक है, कट के टेन हो गया, तो एच जो है वो टेन रूट थ्री मीटर निकल के आ जाएगा, ठीक है, यहाँ तक। तो टेन रूट थ्री मीटर जो है हमें हाइट ऑफ द टावर निकल के आ चुका है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं फाइव फिर आप सभी के स्क्रीन के ऊपर। A kite is flying at a height of 60 meter away above the ground. A kite, एक पतंग जो है वो जमीन से 60 मीटर ऊंची उड़ रही है। पतंग से याद आया, कल इंडिपेंडेंस डे था, अवश्य बहुत सारे बच्चों ने पतंग उड़ाया होगा। किस किस बच्चे ने पतंग उड़ाया और कितनी कितनी पतंगें काटी हैं, ठीक है। और अगर कोई लड़की ऐसी है जिसने पतंग काटी है, उड़ाई है, तो बताना बहुत ही कम देखने को मिलता है, ठीक है। हालांकि लड़कियों को भी आता है बट बहुत कम देखने को मिलता है, तो मुझे बताना अगर कोई है ऐसी जिसने पतंग उड़ाया और काटा भी है तो नाम ज़रूर बताया अपना, ठीक है। तो यहाँ पर मान लो ग्राउंड से ऊपर एक पतंग इस तरीके से, मान लो एक पतंग जो है ये पूंछ हो गई पतंग की, ठीक है, उड़ रही थी, ठीक है। तो ए पॉइंट है ये पतंग मान लो हमने मान लिया, और बी पॉइंट ग्राउंड हो गया और एक ग्राउंड हमारे पास बना हुआ, ठीक है, इस तरीके से। The string Attach the kite is temporary tied to on a ground. तो हमारे पास क्या है, देखो पतंग सीधा ऊपर से उड़ता नहीं है, ऐसे ऐसे करके थोड़ा तिरछा ही होता है। तो जो पतंग की डोर है वो ग्राउंड में बाँध दी गई है इस तरीके से, ठीक है। तो मान लो ये पॉइंट है सी पॉइंट जहां पर पतंग की डोर को बांधा गया है और एंगल जो कह रहे हैं सिक्सटी डिग्री का एंगल बनाया गया है, ठीक है। और सिक्सटी मीटर ऊपर ये उड़ रहा है। Assuming there is no slack, अगर कोई स्लैक नहीं है, मतलब एकदम टाइट खींची हुई पतंग, बहुत तगड़ी हवा चल रही है, तो बताओ लेंथ ऑफ स्ट्रिंग क्या होगा। एसी निकालो, कितना निकल, ये एसी निकालो, क्या निकल के आएगा हमारे पास, निकालना, ठीक है। बहुत सिंपल है। तो हम बोलेंगे in triangle A B C के अंदर हमें काम करना है, ठीक है। हमें एंगल के सामने परपेंडिकुलर होता है, ए बी हमें दे रखा है, ठीक है, और ए सी हमें निकालना, तो पी अपॉन एच हो गया, जो कि साइन होता है सिक्सटी डिग्री निकल के आ गया। अब ए बी आपके पास सिक्सटी है और ए सी जो है हमें निकालना है, साइन सिक्सटी होता है रूट थ्री अपॉन में टू, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ए सी रूट थ्री जो है वो वन ट्वेंटी निकल के आ जाएगा। तो ए सी आ जाएगा हमारे पास वन ट्वेंटी अपॉन पे रूट थ्री। आप क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, रेशनलाइज करेंगे, ठीक है। तो ए सी जो है कितना, एक सौ बीस रूट तीन बटे पर तीन आ गया, तो ए सी जो है तीन चालीस रूट तीन, तो चालीस रूट तीन मीटर जो है वो स्ट्रिंग की लंबाई निकल के आ जाएगी। बोलो बात समझ में आई? बिल्कुल सबको समझ में आ गया। नेक्स्ट चलते हैं सिक्स ईयर आप सभी के स्क्रीन के ऊपर। A 1.5 meter tall boy is standing at a some distance from a 30 meter tall building. Visualize करो, 30 मीटर लंबी बिल्डिंग है, उसके कुछ दूरी पर एक लड़का खड़ा है, तो कैसा मंजर होगा? विजुलाइज कर पा रहे हो सारे बच्चे, हाँ या ना बोलो। ये मान लो 1.5 मीटर लंबा लड़का यहाँ पर खड़ा है और यहाँ पर टावर इस तरीके से खड़ा है। तो मान लो ये हमारे पास ए बी लड़के की लंबाई हो गई और पी क्यू हमारे पास ये हो गया, और दोनों हवा में तो है नहीं, तो ज़मीन पे होंगे, तो ये लो मान लो ग्राउंड मैंने बना दिया, ठीक है। लड़के की हाइट 1.5 मीटर है और ये हमारे पास कितना 30 मीटर ऊंचा टावर दे रखा है। तो इस तरीके से विजुअलाइजेशन चल रही, डायग्राम बनाना बहुत ज़रूरी है। The angle of elevation from his eyes to the top of the building increased from 30 to 60 as he walks towards the building. वो लड़का बिल्डिंग की तरफ मूव करता करता 30 से 60 डिग्री एंगल बना रहा है। तो मान लो पहला उसका एंगल बना था इतना, ठीक है, जो कि कितना था, जो कि उसका अब ये horizontal line होगी, सिखा था अभी, horizontal line सामने होती है। अब लड़का चलता चलता कुछ देर बाद यहाँ पर आ गया, ठीक है। अब जो एंगल इसने बनाया वो बन रहा है 60 डिग्री, ठीक है। तो ये आपके पास कितना था, 30 डिग्री था, और यहाँ पर अब की बार जो है 60 डिग्री उसने बनाया है, तो ये भी 90 डिग्री होगा। तो find the distance he walk towards the building, कितना चला है वो, तो ए बी सी है ना, तो पी क्यू आर, इसको एस, इसको टी मान लेते हैं, ठीक है। तो वो लड़का पहले ए बी पे था, चलता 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 टी पॉइंट पे आ गया, तो बी टी हमें निकालना है, हमें बी टी निकालना कितना निकल के आएगा। तो मान लो लेट बी टी को मैंने एक्स मान लिया, ठीक है, क्या मान लिया बी टी को मैंने एक्स, मैंने इसको मान लिया है, ठीक है। और ए एस बी टी का ये भी एक्स हो जाएगा, ये हमें नहीं पता, इसको मैंने वाई मान लिया, ये भी वाई हो गया। तो वो ट्रायंगल पे ना आपको इसी ध्यान रखना, जब मिक्स ट्रायंगल क्वेश्चन, अब ना आपके पास हर जगह ट्रायंगल मिक्स होके आएंगे। अभी क्या था, सिंगल सिंगल ट्रायंगल था तो बहुत ही आसान था, अब ट्रायंगल डबल है, तो कुछ इसकी रणनीति सीखो। रणनीति मतलब ये मेरे को शुद्ध वर्ड कहाँ से आ रहा समझ नहीं आ रहा मेरे को, पता नहीं।
है ना। तो इसका कला सीखो। होता क्या हमारे पास, जब भी अपना मैक्सिमम क्वेश्चन आपका पी और बी ही यूज हो रहा होगा, ठीक है। तो ट्रायंगल के अंदर जो चीज़ दे रखी है अच्छी बात है, जो नहीं दे रखा उसको मान लोगे कुछ ना कुछ। तो ये, ये रिक्त स्थान था, इतनी सुधंती क्यों निकल रही है, ये, ये खाली स्थान था तो एक्स है, और ये हमारे पास ये भी चाहिए था हमें तो वाई हो गया, ठीक है। जब ट्रायंगल ये ट्रायंगल लेंगे तो ये साइड चाहिए होगी तो वाई हो गया। अब यहाँ पर आपको दो राइट एंगल ट्रायंगल ढूंढने होते हैं। कौन कौन से राइट एंगल ट्रायंगल? एक तो पी एस आर एक राइट एंगल ट्रायंगल है और पी ए आर दूसरा राइट एंगल ट्रायंगल है। तो राइट एंगल ट्रायंगल को ढूंढ के दोनों इक्वेशन में बनानी होती है। तो पहले काम करो, इन ट्रायंगल पी एस आर पे कार्य करते हैं। तो पी आर अपॉन पे एस आर क्या बना, पी अपॉन बी, हमारे पास बन गया पी अपॉन बी होता है टेन सिक्सटी निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो पी आर कितना है, अब ध्यान सुनना, मुझे पी आर निकालना है, मुझे पी क्यू दे रखा है तीस, अगर ये 1.5 है तो ये भी 1.5 होगा और आर क्यू भी 1.5 होगा। अब हमें काम ट्रायंगल के अंदर करना होता है, भाई पूरा 30 दे रखा है, ये 1.5 है तो पी आर कितना होगा, तो पी आर होगा 30 माइनस में 1.5, जो कि आ गया 28.5 मीटर निकल के आ जाएगा, क्योंकि पी आर की नीड है, तो पी आर की नीड सब कुछ होता है। तो इतना अपॉन पे एस आर हमें वाई दे रखा है, टेन सिक्सटी रूट थ्री होता है, नीचे वन लगाएंगे तो आ गया y root three is equal to twenty eight point five और वाई निकल के आ गया twenty eight point five, upon पे रूट थ्री। बात समझ में आई, ठीक है। इसको रेशनलाइज कर देते हैं फटाफट से यहीं पर ही, है ना। तो कितना आ गया वाई, वाई निकल के आ गया twenty eight point five root three divide by three, cut करेंगे इसे तो आ गया तीन, थ्री नाइन या ट्वेंटी सेवन, थ्री फाइव या fifteen, nine point five root three, ये हमारे पास y की वैल्यू निकल के आ चुकी है। Y बड़ा आराम से निकल गया, यहाँ लिख देता हूँ मैं y जो है हमारे पास nine point five root three निकल के आ चुका है, ठीक है, ओके। अब दूसरा ट्रायंगल कौन सा था हमारे पास, राइट एंगल ट्रायंगल बताओ, वो था पी ए आर, फिर से प्यार है ना। तो इन ट्रायंगल पी ए आर की बात करते हैं तो पी आर अपॉन पे ए आर कितना आ गया आपके यहाँ, टेन एंगल सिक्सटी नहीं थर्टी डिग्री बनेगा, ध्यान रखना। अब इससे कोई मतलब नहीं, मुझे ट्रायंगल दिया बड़ा वाला, तो ये एंगल थर्टी है, बाकी जो दे रखा है उसको दे रखा है। तो पी आर अगेन 28.5 आ गया और ए आर जो है ए से लेकर आर तक इतना तो एक्स है, इतना वाई है, तो ए आर कितना हो गया एक्स प्लस में वाई, तो यहाँ पर आ गया एक्स प्लस में वाई जो है ए आर के बराबर टेन थर्टी वन अपॉन पे रूट थ्री होता है, तो एक्स प्लस में वाई जो है वो कितना आ गया twenty eight point five root three आ गया। मुझे वाई नहीं निकालना है, एक्स निकालना है, वाई की वैल्यू पुट करें यहाँ पर तो एक्स आ गया twenty eight point five root three minus में नाइन पॉइंट फाइव रूट थ्री, तो एक्स कितना निकल के आ गया उन्नीस रूट तीन मीटर निकल के आ गया। एक्स कितना आ गया उन्नीस रूट तीन मीटर, ठीक है। देखो मेरे सामने ना अब यहाँ पर बुक भी रखी है, ठीक है, तो मैं साथ साथ में आंसर भी चेक करता चलूँगा ताकि ना कोई मिस्टेक ना हो। I don't want any mistake, ठीक है। तो nineteen root three, yes exactly बिल्कुल सही आंसर है। चलो आगे बढ़ते हैं, समझ में आया नहीं आया? बोलो बोलो मेरे वीरो, समझ में आ गया?
अभी तो तुम्हें शस्त्र पकड़ा रहा हूँ, रणभूमि है, प्री बोर्ड और प्री बोर्ड, वहाँ जाके इसको चलाना सीखो, और वहाँ पर जो क्वेश्चन तुम्हारे शत्रु हैं उनको उड़ाना भी तो है, अपने वश में करना है, ठीक है, अपने घुटनों पे झुकाने हैं सारे क्वेश्चंस को, इसलिए अभी से तैयार हो जाओ, ढीले मत पड़ो, ठीक है। नेक्स्ट सेवन, ये रहा सभी के स्क्रीन के ऊपर। From a point on the ground, ground बना दो पहले फटाफट से, ठीक है, मैंने ग्राउंड बना दिया, ठीक है। तो from a point on the ground, मान लो ग्राउंड में एक पॉइंट ले मैंने ये ए, ठीक है। The angle of elevation of bottom and top of transmission tower fix at the top of 20 metre high building. अच्छा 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 अच्छा, अब विजुलाइज करो, बिल्डिंग के ऊपर टावर है, किस किस बच्चों ने अपने घर के आसपास देखा होगा बिल्डिंग के ऊपर टावर्स होते हैं। तो आओ बनाओ, कैसे बनाओ, मान लो हमारे पास क्या है, ये मान लो ऊँची है बिल्डिंग, ये बिल्डिंग हो गई, ठीक है, अरे ठीक है, तो ये मान लो ऊँची है बिल्डिंग, ठीक है, इस तरह से बिल्डिंग हमारी बन गई, बिल्डिंग खड़ी करके तैयार, ठीक है। अब बिल्डिंग के ऊपर है टावर, तो ये मान लो बिल्डिंग के ऊपर हमने टावर को बना दिया, ठीक है। टावर बिल्डिंग से लंबा होता है इसलिए मैं थोड़ा ऊँचा बनाया, ठीक है। तो पी क्यू और आर ये बिल्डिंग है, ठीक है। Fix at the top of 20 metre high building, और बिल्डिंग कितनी है, 20 मीटर ऊँचा है, ठीक है। 40, अब इस पॉइंट से ट्रांसमिशन टावर के बॉटम पे, ये बॉटम है टावर का, और टावर के टॉप पर एंगल बन रहा है कितना, 45 और 60 डिग्री का, ठीक है। तो ये वाला जो एंगल हमारे पास है छोटा वाला, ये 45 डिग्री का होगा, और अरे दादा ठीक है, ये एंगल 45 डिग्री का होगा, और जो बड़ा एंगल है ये वाला वो होगा 60 डिग्री का, ठीक है। सिंपल है। Find the height of tower की हाइट निकालें, let the height of the tower be H, और इसकी नीड पड़ेगी देनी रखा मैंने इसको एक्स मान लिया, ठीक है। दो राइट एंगल ट्रायंगल बताओ भाई, आपसे पूछ रहा हूँ, राइट एंगल ट्रायंगल कौन कौन से हैं, पी ए क्यू पहला आपने भी बोला होगा, दूसरा आर ए क्यू, ठीक है। तो वही काम करेंगे, पहले बोलेंगे in triangle P A Q पे काम करता है, ठीक है। तो पी क्यू अपॉन पे ए क्यू कितना बन गया बताओ, वो बन गया ten forty five degree. P Q twenty होता है, ए क्यू एक्स दे रखा है, ten forty five one upon one होता है, तो एक्स जो है वो ट्वेंटी मीटर निकल के आ गया, एक्स कितना आ गया, ट्वेंटी मीटर निकल के आ गया, ठीक है, यहाँ तक ओके। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, in triangle R A Q पे काम करेंगे, आर ए क्यू, ठीक है। बोलो आर क्यू अपॉन पे ए क्यू कितना बनेगा, R Q P upon A Q B, again हमारे पास टेन वन, मैंने कहा ना मैक्सिमम टेन टेन चलेंगे, अब सब टेन टेन चलेगा। आर क्यू कितना हमारे पास, देखो आर पी एच है और ये बीस है, तो एच प्लस बीस, तो एस बीच नहीं बीस अपॉन ए क्यू कितना है एक्स, तो टेन सिक्सटी होता है रूट थ्री, ठीक है। तो एच प्लस में ट्वेंटी इज इक्वल टू हो गया एक्स रूट थ्री और एक्स बीस दे रखा है, तो एच प्लस में ट्वेंटी एक्स की जगह हम बीस लेने का रूट थ्री आ गया, तो एच हो जाएगा बीस रूट थ्री माइनस में बीस, और बीस को कॉमन कर लेंगे तो आ गया रूट थ्री माइनस में वन मीटर। तो मैं हाइट निकालनी थी जो कि बड़े आराम से निकल के आ गया। अब एक चीज़ ध्यान रखना, अगर क्वेश्चन में ये लिखा हो कि रूट थ्री की value one point seven three put करना है तो वैल्यू को डालना है, वरना आंसर ऐसे छोड़ सकते, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं एट ईयर आप सभी के स्क्रीन के ऊपर। A statue 1.6 meter tall stand on the top of a pedestal. आपने देखा जो कोई भी स्टैचू होती है, कोई भी मूर्ति होती है, उसके नीचे ना उसका बेस होता है जिसके ऊपर वो खड़ा होता है, उसी को बोलते हैं पेडस्टल, ठीक है। सबको स्ट्रेट लाइन से दिखाना है, तो मान लो हमारे पास क्या ये पेडस्टल है, ठीक है, और इसके ऊपर जो हमारी ये मूर्ति रखी हुई है ये, ठीक है, ठीक है, ये तो मान लो ए बी और ये सी पॉइंट हो गया, ठीक है। अब ग्राउंड तो होगा, जाहिर सी बात है, ग्राउंड बना दिया मैंने, हवा में तो होगा नहीं pedestal. From a point on the ground the angle of elevation of top of the statue 60, तो इस पॉइंट से स्टैचू के टॉप पर, ठीक है, जो एंगल बन रहा है वो 60 का बन रहा है, ठीक है। And from the same point, इसी पॉइंट से angle of elevation of top of pedestal, pedestal का टॉप कौन सा बोलो, ये वाला है, ठीक है। डायग्राम कैसे बनाना समझ पा रहे हो यार, पहले मुझे बताओ, ठीक है, तुम लोग को आना चाहिए, ठीक है, तुम्हारे सबके मुझे सौ में सौ दिलाने, कैसे भी दिलाने हैं, ठीक है, तुम लोग को आना चाहिए, नहीं आता तो बताओ, पूछना, ठीक है, पर करना जरूर। तो ये हमारे पास दे रखा फोर्टी फाइव डिग्री का एंगल, ठीक है, और जो बड़ा वाला वो कितना दे रखा साठ डिग्री का, ठीक है, और one point six metre tall statue one point six metre है, ठीक है। Find the height of pedestal, उसको मैंने एच मान लिया, उसको मैंने एक्स मान लिया, ठीक है, सिंपल है। तो हम बोलेंगे इन ट्रायंगल दो बी सी आर, ठीक है, B C R right triangle है, है ना, तो बी सी अपॉन पे सी आर, बोलो क्या बना, टेन फोर्टी फाइव डिग्री बन जाएगा। बी सी एच है, सी आर एक्स है, ten forty five one upon one होता है, टेन फोर्टी फाइव याद कर चलो साथ साथ वन होता है, ठीक है, अगला जब भी यूज होना टेन फोर्टी फाइव कितना, टेन फोर्टी फाइव वन, ठीक है, तो x is equal to H निकल के आ गया, यहाँ से कुछ नहीं हुआ, छोड़ दो उसको, यहीं पर दूसरा ट्रायंगल उठा लो। In triangle A C R की हम बात करते हैं, ए सी आर, तो बोलो ए सी अपॉन पे सी आर, ठीक है, कितना बनेगा, टेन सिक्सटी डिग्री बनेगा आपकी बार। अब ए सी जो है वो वन पॉइंट सिक्स प्लस में एच है और सी आर कितना है, एक्स है, टेन सिक्सटी होता है रूट थ्री, ठीक है, तो वन पॉइंट सिक्स प्लस में एच इक्वल टू हो गया एक्स रूट थ्री। हमें एक्स निकालना है, एच निकालना है, हमें एच निकालना है, तो एक्स की नीड नहीं है, एक्स एच के बराबर है, तो वन पॉइंट सिक्स प्लस में H is equal to H root three निकल के आ गया, one point six is equal to हो गया एच रूट थ्री माइनस में एच हो गया, एच कॉमन कर लेंगे, रूट थ्री माइनस वन is equal to one point six हो गया, और एच निकल के आ गया वन पॉइंट सिक्स अपॉन पे रूट थ्री माइनस वन। अब नीचे हम लोग रूट रखते नहीं, रेशनलाइज करना पड़ेगा, तो कैसे करते हैं, जो नीचे होता है उसका साइन चेंज करके ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करते हैं, उसको रेशनलाइज करना कहते हैं, ठीक है, जो कि आ गया one point six multiply root three plus में वन, और ये हो गया A minus B A plus B, तो ए का स्क्वायर माइनस में बी का स्क्वायर, ठीक है। तो एच आ जाएगा हमारे पास 1.6 रूट थ्री प्लस में 1, और रूट थ्री का स्क्वायर थ्री होता है माइनस वन टू, तो आ गया 1.6 रूट थ्री प्लस में 1, नीचे 2 निकल के आ गया, और काटेंगे 0.8, तो एच आ गया 0.8 रूट थ्री प्लस में 1 मीटर। ये हमारे पास एच निकल के आ गया, शायद दिख नहीं रहा होगा आप लोगों को यहाँ पर, यहाँ ले तो मैं कोई बात नहीं, टेंशन मत लिया करो बस, है ना। एच आ गया point eight root three plus में 1 मीटर, ठीक है। अब कुछ बच्चे मुझसे पूछेंगे सर एक बात बताओ, हम केवल बिना रेशनलाइज करे नहीं छोड़ सकते क्या, प्लीज़ सर हमें बताओ। ऐसे क्वेश्चन तुम्हारे दिमाग में आते हैं तो नहीं छोड़ना, बिल्कुल मार्क्स कर जाएंगे, रेशनलाइज करके ही आप लोग आंसर निकालोगे, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं 9 ईयर आप सभी के स्क्रीन के ऊपर। The angle of elevation of the top of a building, ध्यान सुनना, मतलब विजुलाइज करना सर। और कुछ बच्चे तो ऐसे भी होते हैं पता है, समझ चाहूंगा, उपहास नहीं कर रहा, लेकिन कुछ कुछ बच्चों को ना इंग्लिश थोड़ी वीक होती है और इंग्लिश रीड कर, करके मतलब समझ ना पाने की वजह से भी डायग्राम नहीं बन पाता। अब भाई इंग्लिश समझोगे तो ही तो विजुलाइज करोगे, जब विजुलाइज करोगे तो डायग्राम बनाओगे, ध्यान रखना। तो इसलिए अपनी इंग्लिश पे भी थोड़ा ध्यान देना, कोशिश करना, प्रयास करना, अपने टीचर के समक्ष जाएं, समक्ष जाएं और प्रयास करें इसको सीखने का, पूछने का, जो शब्द बार बार इस्तेमाल हो रहे हैं उसकी हिंदी समझने का, ठीक है। The angle of elevation of top of a building from the foot of the tower is इतना, and the angle of elevation of top of tower from the foot of building इतना। ओके ओके, इफ टावर, अब दो चीज़ें, टावर भी है और बिल्डिंग भी है, तो कह रहा है टावर के टॉप से बिल्डिंग के नीचे, सॉरी बिल्डिंग के फुट से टावर के टॉप का एलिवेशन दे रखा है, और टावर के फुट से बिल्डिंग के टॉप का एलिवेशन दे रखा है, तो हमें बिल्डिंग और टावर दोनों बनाना है सामने, आमने सामने, ठीक है। तो मान लो हमारे पास क्या है, जमीन हो गई, ठीक है। अब बिल्डिंग टावर से छोटा होता ही आपको पता होना स्वाभाविक है, ठीक है, ये हो गया, ठीक है। अब क्या बोला है क्वेश्चन के बाद फिर से रीड करते हैं। The angle of elevation of the top of building from the foot of the tower is 30 degree. तो ये हमारे पास जो है बिल्डिंग के टॉप पर टावर के फुट से 30 डिग्री एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है, तो लिख दो फटाफट से 30 डिग्री, ठीक है। तो ए बी हमारे पास क्या है, बिल्डिंग, और पी क्यू हमारे पास क्या है, टावर है, और टावर दे इन्होंने बोला है 50 मीटर ना, तो 50 मीटर हाई टावर है, ठीक है, सिंपल सी बात है। And the angle of elevation of top of tower, tower के टॉप पर बिल्डिंग के फुट से जो एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है वो बन रहा है 60 डिग्री का, कितना बन रहा है, 60 डिग्री का। तो ये हमारे पास बन गया 60 डिग्री, ठीक है। If tower is 50 metre high, find the height of building. Building height को मैंने एच मान लिया, इसके ऊपर इसको मैंने एक्स मान लिया। अब दो राइट एंगल ट्रायंगल कौन से बन रहे हैं, तो बन रहा है ए बी और क्यू, एक बन रहा है पी क्यू बी, दो हमारे पास बन रहा है। तो हम बोलेंगे in triangle A B Q, ए बी अपॉन पर बी क्यू क्या बना बताओ? P upon B, maximum P upon B बनेंगे, ठीक है। तो टेन एंगल कौन सा लेना है, अगर ये ट्रायंगल हमारे पास बन रहा है तो एंगल ये लेना का टेन थर्टी आ गया। अब ए बी हमारे पास एच है, बी क्यू एक्स है, टेन थर्टी होता है वन अपॉन पे रूट थ्री, ठीक है। तो एक्स इज इक्वल हो गया एच रूट पे थ्री, ये कुछ नहीं कर सकते, इसको यहीं पर छोड़ देते, ठीक है, कुछ नहीं करना। दूसरा in triangle P B Q पे काम करते हैं, मैंने बोला पी बी अपॉन पे बी क्यू क्या बना बोलो, टेन सिक्सटी बन जाएगा आपकी बात, ठीक है। ये पी क्यू कितना है, फिफ्टी दे रखा है, अपॉन बी क्यू कितना है, बी क्यू हमारा एक्स है, टेन सिक्सटी होता है रूट थ्री, तो फिफ्टी इक्वल टू आ गया एक्स रूट में थ्री। अब हमें एक्स तो निकालना नहीं, एच निकालना है, तो जहाँ पर एक्स है वहाँ क्या करेंगे, एच रूट थ्री पुट करेंगे, तो फिफ्टी इक्वल टू एक्स आ गया H root three multiply by root three, ठीक है। तो आ गया three H is equal to fifty आ गया, और एच जो है वो फिफ्टी अपॉन पे थ्री मीटर निकल के आ गया। उसको डिवाइड भी कर सकते हो, कितना आएगा, सोलह तीन आठ सोलह पॉइंट छः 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 आएगा। ऐसे लिख सकते हो वरना ऐसे लिख सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं, एक ही बात करें वो कटेगा ना, one point sorry sixteen point six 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 ऐसा छोड़ सकते हो, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। नेक्स्ट टेन क्या कह रहे हैं, two poles of equal height are standing opposite to each other, एक दूसरे के विपरीत इक्वल हाइट के पोल खड़े हैं रोड के साइड पर। तो मान लो ये हमारे पास रोड है और दो, एक हमारे पास ये पोल है, ठीक है, और एक हमारे पास ये पोल है, दो पोल हमारे पास आ गए, इस तरीके से खड़े हैं, ठीक है। एटी मीटर चौड़ी रोड है, तो एटी मीटर वाइड रोड है, ठीक है। तो ए बी सी डी, ठीक है, और हाइट को एच एच में दोनों बराबर होंगे, सेम सेम दे रखा है, ठीक है। From a point between the road, between बोला, मिड में नहीं बोला, तो कोई, कोई पॉइंट ले लो, मान लो मैंने एक पॉइंट यहाँ पर ले लिया, ठीक है, इस तरीके से सी पॉइंट ले लिया, नहीं सी नहीं, ई पॉइंट ले लिया, ठीक है, ई पॉइंट मैंने इस तरीके से ले लिया, ठीक है, ठीक है। From the point between them on road the angle of elevation top of poles are sixteen thirty. भाई जो एंगल बन रहा है, एक में बनना सिक्सटी का, ये सिक्सटी बना, दो थर्टी। अच्छा मुझे बता सकते हो मैंने यहाँ पर दो एंगल बनाए, अब, अब ये क्या बन गया, कौन सा सिक्सटी का है कौन सा थर्टी का है बता सकते हो? अरे वाह, अपना कलर हो गया, ठीक है। बताओ मुझे कौन सा एंगल, राइट वाला सिक्सटी है लेफ्ट वाला सिक्सटी है? मुझे कमेंट बॉक्स में जरा देखता चाहता हूँ मैं कितना बच्चों को पता है। जितना करीब हम होते हैं ना, जितना करीब हम जितना बढ़ते जाते हैं उतना एंगल बढ़ता जाता है, ठीक है। मान लो यहाँ से था, मैं इसके करीब जाऊँगा तो मैक्सिमम एंगल नाइन्टी बनेगा, दूर जाऊँगा तो छोटा होता चला जाएगा, इस चीज़ ध्यान में रखना, ठीक है। तो ये वाला आपका कितना है, सिक्सटी है, और ये वाला आपका कितना है, थर्टी डिग्री है, जो पॉइंट अपने बेस से जितना दूर होगा उतना ही छोटा होता है, ठीक है। अब क्या कह रहे हैं, find the height of pole, pole की हाइट निकालनी है एच और डिस्टेंस बिटवीन देम। अच्छा बी हमें क्या क्या निकालना है, तो निकालना बी ई कितना होगा, है ना, और हमें निकालना है ई डी कितना होगा, और हमें निकालना कि एच कितना होगा। ये तीन चीज़ हमें निकालनी है। तो एक काम करो, उसको मैंने एक्स मान लिया, अब पूरा अस्सी है तो ये हो गया एटी माइनस में एक्स, ठीक है। अब दो राइट एंगल ट्रायंगल की बात करते हैं फटाफट से, हम बोलेंगे पहला in triangle, in triangle B है ना, बी ए ई पे काम करते हैं, तो बोलो ए बी अपॉन पे बी ई कितना आएगा, वो आ गया टेन थर्टी निकल के आ जाएगा। अब ए बी कितना है, एच, बी ई एक्स है, टेन थर्टी कितना था, वन अपॉन पे रूट थ्री होता है, तो X is equal to H root three निकल के आ जाएगा। इसका कोई काम नहीं है, इसको यहीं पर भी छोड़ देता है, ठीक है। दूसरा ट्रायंगल हो, इन ट्रायंगल सी ई डी पे काम करते हैं, सी डी अपॉन पे ई डी कितना आ गया, अगेन टेन सिक्सटी। अब तो टेन टेन ही चल रहा, कुछ नहीं। अब थोड़ा फास्ट भी करूंगा, अभी बहुत धीरे धीरे समझा रहा था, अब थोड़ा फास्ट भी करूंगा। तो एच अपॉन पे एटी माइनस में एक्स टेन सिक्सटी होता है, रूट में थ्री क्या होता है, टेन सिक्सटी रूट थ्री होता है, ठीक है। कोई गड़बड़ तो नहीं हो रही ना? ना कुछ गड़बड़ होता प्रतीत तो हो रहा है, कुछ गड़बड़ होता प्रतीत हो रहा है, गड़बड़ तो नहीं है, एक बार चेक करना मेरे धुरंधरों, कोई दिक्कत तो नहीं है इसको, एक्स वन एक्स मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं है। H tan sixty one upon root three होता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, और टेन सिक्सटी इतना ही होता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। उह, थोड़ी सी नींद आ गई, सोना नहीं है ना पढ़ते वक्त ना पढ़ाते वक्त, ठीक है। चलो <clears throat> तो एच इक्वल टू आ गया एटी माइनस में एक्स इंटू पर रूट थ्री, ठीक है। तो आ गया हमारे पास एच अपॉन पे root three is equal to आ गया एटी माइनस में एक्स, ठीक है। अब, अब, अब एच की जगह हम क्या लिखेंगे, एक्स अपॉन रूट थ्री। ये गड़बड़ हो रही है यार, ये क्या गड़बड़ हो रही है यार, कुछ गड़बड़ मेरे को लग तो नहीं रहा है यार, तुम बताओ को क्या गड़बड़ लग रही है।
ठीक है, तो एच है एक्स अपॉन रूट थ्री, चलो देखते हैं, देखते हैं, ठीक है, उसका यूज़ करना ना मुझे। तो एक्स अपॉन रूट थ्री जो है वो एच के बराबर हो गया, ठीक है, ठीक है। अरे एक काम करो ना, इसको ऐसे रहने दो, ठीक है। तो x upon root three is equal to हो गया एटी माइनस में एक्स इंटू पर रूट थ्री, ठीक है। तो एक्स इक्वल टू आ गया root three root three into eighty minus में एक्स आ गया, ठीक है, ऐसे कर लेते हैं। तो एक्स आ गया दो सौ चालीस माइनस थ्री एक्स, ठीक है। तो four x equal to two forty, चार छिक चौबीस, सिक्सटी, एक्स सिक्सटी निकल के आ गया, एक्स सिक्सटी आ गया। अगर एक्स सिक्सटी है, है ना, बी हमने क्या मानता है, एक्स मानता वो सिक्सटी हो गया, और ई डी कितना हो जाएगा, एटी माइनस में सिक्सटी, ट्वेंटी मीटर निकल के आ गया, ठीक है। और हमें एच निकालना है, एच के एक्स अपॉन रूट थ्री है ना, तो ओ, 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 एच को निकालते हैं, कहाँ निकालो, जगह ही नहीं है, थोड़ा मिटाते हैं, ये मिटा दो, ठीक है। तो एच जो है हमारे पास कितना आ जाएगा, एच हमारे पास एक्स अपॉन रूट थ्री है, तो एक्स अपॉन रूट थ्री जो कि आ गया सिक्सटी अपॉन पे root three multiply root three upon root three, तो एच आ गया सिक्सटी रूट थ्री अपॉन पे थ्री, तो काटेंगे एच आ गया ट्वेंटी रूट थ्री, तो ट्वेंटी रूट थ्री मीटर जो है एच निकल के आ गया, ठीक है। मैं इसका आंसर चेक करना चाहूँगा, बड़ा अजीब सा नहीं, इतना ऐसा अजीब होने वाला नहीं था है। अगर तुमने सिक्सटी इधर थर्टी इधर कर दो ना, बड़ा आसान हो जाएगा ये, पर ये थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया तो कोई बात नहीं, पर आंसर तो गलत आएगा नहीं, मुझे यकीन था, आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। लेकिन अगर ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता ना तो आप बताइए क्या काम कर रहा हूँ, मैं आपको बताता हूँ। मैंने ये चीज़ यहाँ पर माना, हालांकि कोई दिक्कत नहीं है, आप इसे एक्स मान लेना और इसे एटी माइनस एक्स, ठीक है, तो अब बड़े आराम से निकल जाएगा आपका आंसर। नेक्स्ट चलता है इलेवन ईयर आप सभी के स्क्रीन के ऊपर। A TV tower stands vertically on a bank of a canal, ठीक है। कैनल मतलब होता है नाला टाइप का कहते हैं, ठीक है, नाला या कुछ भी छोटा मोटा मालो जहाँ पानी वानी बहती है, ठीक है, उससे कहते हैं। तो एक टीवी टावर खड़ा है vertically stand on the bank of canal, canal के बीसी कैनल है, ठीक है, उसके किनारे पे। From a point on other bank, अब इधर इस तरफ एक पॉइंट हमारे पास डी पॉइंट है, ठीक है, जो कि अपोजिट है टावर के, the angle of elevation top of tower, तो यहाँ से एंगल, सुनो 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 ध्यान से, एक TV tower stand vertically on the ground, A B TV tower हो गया, ठीक है। बैंक ऑन अ कैनल, ये सी बी कैनल है, तो यहाँ पर हमारे पास कैनल का इस बैंक में हमारे पास ये निकल एक साइड पे। From a point on the other bank, तो एक बैंक ये होगा, दूसरा बैंक नया लगा ये हो गया, सी पॉइंट हो गया, यहाँ से angle of elevation आपका सिक्सटी डिग्री का है, फिर कह रहे हैं from another point 20 metre away from this point, इस पॉइंट से 20 मीटर दूर एक और पॉइंट है डी पॉइंट, यहाँ से angle of elevation 30 metre का है। Find the height of the tower and width of the canal. तो विथ मान लो एक्स मान लिया और हाइट को मैंने एच मान लिया। दो ट्रायंगल बन रहे हैं, कौन कौन सा मैं बोलूँगा in triangle A B C पे काम करेंगे तो हम बोलेंगे ए बी अपॉन पे बी सी कितना बनेगा, टेन सिक्सटी हमारे पास बन जाएगा, ठीक है। और ए बी हमारे पास एच है, बी सी एक्स है, टेन सिक्सटी होता है रूट थ्री, तो H is equal to X root three निकल के आ जाएगा, वेरी सिंपल, ठीक है। दूसरा बताओ क्या बनना हमारे पास, हम बोलेंगे in triangle A D B, है ना, ए डी बी पे काम करेंगे, हम बोलेंगे ए बी अपॉन पर बी डी, अगेन क्या बनेगा टेन थर्टी निकल के आएगा, हाँ या ना बोलो, ठीक है। ए बी कितना है, एच है, और बी डी कितना है भाई, बी डी ये पूरा कितना होगा, यहाँ से आता ये एक्स है और ये ट्वेंटी है, तो एक्स प्लस ट्वेंटी कहेंगे, तो x plus twenty tan thirty होता है वन अपॉन पे रूट थ्री, ठीक है। तो हो गया एक्स प्लस में twenty is equal to H root three निकल के आ गया, ठीक है। अब जहाँ पर एच है एक्स रूट थ्री रख देंगे, तो एक्स प्लस में ट्वेंटी इक्वल टू एच की जगह रख दिया x root three multiply by root three हो जाएगा, तो हम बोलेंगे रूट थ्री तो थ्री एक्स हो गया, तो थ्री एक्स is equal to हो गया एक्स प्लस में ट्वेंटी, ठीक है, और थ्री एक्स माइनस में एक्स आपका ट्वेंटी के बराबर हो गया, और टू एक्स ट्वेंटी हो जाएगा, और एक्स जो है यहाँ से वो टेन मीटर निकल के आ गया, ठीक है। एक्स हमारे पास टेन आ गया, तो एच निकालना है, अब एक्स निकल के आ चुका है तो ट्वेंटी रूट थ्री मीटर, तो हाइट आपका बीस रूट थ्री मीटर निकल के आ गया, और ये आपका टेन। जब भी आप बोर्ड पे लिखो ना, जब वैसे देखो, अच्छा एक बात होता है, कौन कौन बच्चा चाहता है कि अभी से मैं बता दूं कि बोर्ड में किस प्रकार से आंसर लिखना चाहिए, तो हर एक क्वेश्चन का एक तरीका होता है बोर्ड में लिखने का। देखो आता सबको है, लेकिन कौन कितना प्रस्तुत कर पाता है, कितने सही ढंग से अपनी चीज़ों को दिखा पाता है, है ना, अपने कला को या अपने हुनर को, वही विजेता घोषित किया जाता है। तो किस प्रकार आंसर दिखाना चाहिए, तो टॉपर्स की जो मार्कशीट होती है जिसके हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड आए हैं, उसकी अगर आपको मार्कशीट देखनी है तो मुझे कमेंट करना। जैसे ही पचास कमेंट हो जाएंगे तो मैं टॉपर्स मार्कशीट भी ड्राइव में अपलोड कर दूंगा, थोड़ा उसको बता भी दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट ट्वेल्व ईयर आप सभी के स्क्रीन के ऊपर। From the, from the top of seven metre high building the angle of elevation. अब देखो, अभी तक आपने कहा सर आपने सारे क्वेश्चन यार आपने एलिवेशन बताए थे और डिप्रेशन बताए थे, बट आपने सारे क्वेश्चन तो एलिवेशन का इस्तेमाल किया, डिप्रेशन तो आया नहीं, पर अब डिप्रेशन शुरू हो जाएगा, अब क्वेश्चन में डिप्रेशन में आना शुरू हो जाएगा। From the top of seven metre high building, तो हमारे पास क्या एक सात मीटर ऊंचा बिल्डिंग है, तो मान लो ये बिल्डिंग हमारे पास दे रखा है, ठीक है, और हमारे पास एक केबल टावर है, तो मान लो केबल टावर ये दे रखा है इस तरीके से, ठीक है, और ये जमीन हो गई, तो सेवन मीटर हाई बिल्डिंग है, तो ये सेवन मीटर मान लो ए बी बिल्डिंग हो गई है ना, और पी क्यू टावर हो गया, ठीक है, ठीक है। The angle of elevation of top of tower is sixty degree, तो यहाँ से टावर के टॉप पर जो है सिक्सटी डिग्री एंगल बन रहा है, और ये हो गया हमारे पास horizontal line, तो एंगल बनेगा हमारे पास कितना है सिक्सटी डिग्री का, ठीक है।
सी पॉइंट मानते हैं, ठीक है। And the angle of depression, depression इस पॉइंट से नीचे देख रहे हैं, ठीक है, और फुट, टावर के फुट यहाँ पर क्यू तक का जो हमारे पास बन रहा है वो बन रहा है आपका 45, और ये क्या हो गया, ठीक है, तो ये बन रहा है हमारे पास 45 डिग्री, ठीक है। अब ये horizontal line है, ये line of sight हो गया, तो आपका ये वाला जो एंगल है ये 45 है, तो हमें ट्राइंगल के अंदर चाहिए होता है तो जेड बन रहा है, तो आपका ये वाला एंगल 45 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। तो इस वाले ट्राइंगल में काम करना है, ठीक है। अब इस ट्राइंगल पे हमें ये दे रखा है, इसकी नीड पड़ेगी, इसको हमने एक्स मान लिया। अगर ये एक्स माना तो ये भी आपका एक्स निकल के आएगा। ये सेवन है ए बी, तो ये भी आपका सेवन आ गया। हमें टावर की हाइट चाहिए, इसको मैंने वाई मान लिया, तो हाइट क्या हो जाएगा बताओ, तो हाइट होगा पी क्यू जो कि जाएगा हमारे पास वाई प्लस में सेवन मीटर, ये हमारे पास हाइट हो जाएगा, ठीक है। सिंपल है, बहुत सिंपल है। आइए तो पहले काम करते हैं right angle A B Q पे, तो in triangle A B Q पे काम करेंगे। मैंने बोला ए बी अपॉन पे बी क्यू क्या बनेगा बताओ, ए बी क्या है, पी अपॉन बी बनेगा टेन और फोर्टी फाइव, टेन फोर्टी कितना अभी याद करने का था बताओ कमेंट बॉक्स में, वन, ठीक है। तो सेवन अपॉन पे X ten forty one upon one होता है, तो एक्स जो है हमारे पास वो सेवन ही निकल के आ गया, एक्स सेवन आ गया, ठीक है। दूसरा ट्रायंगल लेते हैं, इन ट्रायंगल कौन सा, पी सी ए पे है ना, पी सी ये वाला ट्रायंगल, तो बोलेंगे पी सी अपॉन पे ए सी कितना आ गया, टेन सिक्सटी निकल के आ गया। पी सी वाई है और ए सी एक्स है टेन सिक्सटी रूट थ्री होता है, ठीक है। तो y equal to x root three आ गया और एक्स निकाला हमने सेवन, तो वाई आ गया सेवन रूट थ्री, ठीक है। तो वाई हमें निकालना था, वाई हमने निकाल लिया है ना। तो पी क्यू कितना देगा, पी क्यू देगा सेवन रूट थ्री प्लस में सेवन, सेवन कॉमन कर ले दोनों तरफ है, तो पी क्यू सेवन कॉमन करेंगे तो रूट थ्री प्लस में वन और ये मीटर, ये हमारे पास पी क्यू निकल के आ जाएगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन, ये आप सभी के स्क्रीन के ऊपर क्या कह रहा है, S observe from the top of 75 metre high light house. Light house आपने देखा होगा मूवी वगैरह पे ना, समुद्र के किनारे एक बीम ऑफ लाइट होती है जो कि जहाजों पे नजर रखने के लिए होती है, ठीक है। तो मान लो हमारे पास ये समुद्र है, ठीक है, ये मान लो हमारे पास क्या समुद्र है, सी लेव सी है, है ना, और ये हमारे पास लाइट हाउस है, ठीक है, नामकरण करते हैं ए बी लाइट हाउस है, ठीक है। फिर कहता है जो कि 75 मीटर हाई है, the angle of depression of two ship are thirty and forty five। दो शिप में, एक शिप मान लो इस पॉइंट पर है पी और एक शिप मान लो क्यू पॉइंट पर है, एक दूसरे के पीछे, ठीक है। तो ये आपका horizontal line हो जाएगा, ठीक है, ये क्या हो गया, ये हो गया horizontal line. अब यहाँ से डिप्रेशन पड़ रहा है एक ये, ठीक है, और एक ये, ठीक है, समझ में आया आप सभी को, है ना। दो शिप है तो एंगल कितना कितना बन रहा है, एक, एक बनना है 45, एक बनना है 30, ठीक है। तो हमारे पास ये वाला एंगल कितना हो गया 45, है ना, और ये 30 क्यों, मैंने कहा था ना जितना दूर पॉइंट होता है उतना छोटा होता है, तो ये पास ही 45 होगा, ये आपका 30 होगा, ठीक है। Find the distance between two ship, तो दो शिप के जो डिस्टेंस निकालना है, ये निकालना है, इसको एक्स मान लो, इसे वाई मान लो, माना तो पड़ेगा। दो ट्रायंगल कौन सा, एक ए बी पी में काम करते हैं, तो इन ट्रायंगल ए बी पी पे काम करेंगे, ठीक है। तो ए बी अपॉन पे बी पी कितना आ गया, टेन फोर्टी फाइव आ जाएगा, टेन फोर्टी फाइव वन, देखो कितनी बार यूज हुआ है, तो सेवेंटी फाइव अपॉन वाई कितना हो गया, वन अपॉन वन हो गया, तो वाई जो है हमारा वो सेवेंटी फाइव निकल के आ गया मीटर, वाई कितना आ गया, सेवेंटी फाइव मीटर निकल के आ गया वाई, ठीक है। दूसरा इन ट्रायंगल ए बी क्यू में काम करेंगे, ए बी क्यू में काम करेंगे, ठीक है। तो ए बी अपॉन पे बी क्यू कितना आ गया, वो आ गया आपका टेन थर्टी डिग्री, ठीक है। ए बी हमारे पास सेवेंटी फाइव है और बी क्यू है एक्स प्लस में वाई, टेन थर्टी होता है वन अपॉन पे रूट थ्री, क्रॉस करेंगे, एक्स प्लस में वाई आ गया आपके पास सेवेंटी फाइव रूट थ्री। हमें क्या निकालना है, एक्स या वाई, हमें निकालना है एक्स, तो वाई को रिप्लेस करो, वाई सेवेंटी फाइव आ गया, तो एक्स इक्वल टू आ गया सेवेंटी फाइव रूट थ्री, ये वहाँ जाके माइनस का सेवेंटी फाइव हो जाएगा और एक्स सेवेंटी फाइव कॉमन कर लेंगे तो रूट थ्री माइनस से वन मीटर निकल के आ गया, तो ये हमारे पास एक्स निकल के आ गया, ठीक है। मैं आंसर चेक करना चाहूँगा आप सभी के सामने, बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट चलते हैं फोर्टीन, ये रहा आप सभी के स्क्रीन के ऊपर सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, उसके लास्ट क्वेश्चन, पानी पीते हैं फिर करते हैं, ठीक है। बहुत ही छोटा chapter, आप देखो देखा कितना आसान है ये chapter, इसकी प्रैक्टिस करना और सुपर थर्टी करना, बस इस chapter में इससे अधिक करने की कोई आवश्यकता नहीं है। इस क्वेश्चन को रीड करो फटाफट से, पानी पी के फिर बताता हूँ, ठीक है। A 1.2 meter tall girl spot a balloon moving with the wind in a horizontal line. तो हवा चल रही है इस तरीके से, बलून मूव कर रहा है, ठीक है। <clears throat> 88.2 मीटर ऊपर है, मतलब जमीन से लेकर यहां से ये 88.2 मीटर ऊपर है, ठीक है। The angle of elevation the balloon from his eyes at instant, लड़की वहीं खड़ी है, पहले 30 डिग्री था, अब बलून आगे मूव कर रहा है, अब 30 डिग्री का हो गया, सॉरी पहले 60 था अब 30 हो गया, तो एंगल पहले 60 था फिर क्या हो गया 30 हो गया। नाम कर, एक काम को नाम लिखना शुरू कर दो, ए, ठीक है, B C D E F G, ठीक है, लड़की स्ट्रेट लाइन मैंने मान के बना दी, ठीक है। Find the distance travel by the balloon. अब लड़की की जो हाइट है, देखो लड़की हाइट बीजी, बीजी लड़की हाइट है, ठीक है, तो बीजी कितना हमारे पास दे रखा है, 1.2 मीटर दे रखा है, ठीक है। हमें निकालना है कितना distance travel, find the distance travel by the balloon, ठीक है। तो कितना डिस्टेंस क्या है, सी ई, तो हमें सी ई निकालना है, we have to find out C E कितना निकल के आएगा। तो दो राइट एंगल ट्राइंगल है हमारे पास, अब ध्यान सुनना, मुझे ट्राइंगल ए सी में बन रहा है और ये पूरा दे रखा है 88.2 है ना, तो हम अगर मेरे को निकालना हो ए सी निकालना हो या डी ई बोल लो, तो डी ई कितना आएगा बोलो, पूरा हाइट तो है 88.2, तो 88.2 में से लड़की की हाइट कितनी है ई एफ, 1.2 माइनस करेंगे तो डी ई जो है वो 87 निकल के आ गया, 87 मीटर।
तो ये 87 है, ये भी 87 है, ठीक है, ए सी। तो हम बात करें in triangle A B C पे, ठीक है, तो in triangle A B C पे बात करेंगे तो ए सी अपॉन पे बी सी कितना आ गया, टेन सिक्सटी निकल के आ गया, ठीक है। अब ए सी कितना है, एटी सेवन, बी सी कितना है, बी सी देखो इसको मान लो मैंने एक्स मान लिया और इसको मान लो मैंने वाई मान लिया, बी, ठीक है, वाई टेन सिक्सटी होता है रूट थ्री, तो आ गया eighty seven equal to Y root three और वाई आ गया एटी सेवन अपॉन पे रूट थ्री। अब जिसका इस्तेमाल पड़ेगा वो हम कर लेंगे, वाई हमने निकाल लिया, वाई की नीड नहीं है, वाई को छोड़ देते हैं अभी, ठीक है। दूसरा हम बोलेंगे इन ट्रायंगल कौन सा, डी बी ई पर काम करेंगे, ये वाला डी ई बी पर, ठीक है। तो डी ई अपॉन पर बी ई कितना आएगा हमारे पास, टेन थर्टी निकल के आ गया। डी कितना है एटी सेवन और बी कितना है एक्स प्लस में वाई, और टेन थर्टी होता है वन अपॉन पे रूट थ्री, ठीक है। तो इसको रेशनलाइज कर लो पहले यहीं पर ही ना, इसको एक काम करो रेशनलाइज कर लो, कर ही लो, ठीक है। तो multiply root three upon root three, इसको काम आ जाएगा, तो वाई आ जाएगा हमारे पास eighty seven root three upon पे थ्री, ठीक है। तो थ्री सिक्स, अ, थ्री टू जा सिक्स, थ्री नाइन जा ट्वेंटी नाइन रूट थ्री, ये वाई निकल के आया, ठीक है। तो एक्स प्लस वाई हो जाएगा हमारे पास एटी सेवन रूट थ्री, हमें एक्स निकालना है तो एक्स आ गया eighty seven root three minus Y, Y कितना है ट्वेंटी नाइन रूट थ्री है, तो एक्स कितना आ गया सत्रह में से नौ गया तो आठ आएगा fifty eight root three metre. तो अगर रूट थ्री को लिखे पुट करें तो करेंगे, वरना नहीं करेंगे। तो एक्स कितना आ गया फिफ्टी एट रूट थ्री। दो वैसे इस डायग्राम को नीट एंड क्लीन बना लेना, अब मैंने यहाँ पर ले लिया था, मैं फिर डायग्राम बनाता तो जगह नहीं बचती, इसलिए मैंने यहाँ पर हॉच पॉच करके समझा दिया, बट आप समझने की कोशिश करना, इसका डायग्राम बना नीट एंड क्लीन तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। इसका आंसर चेक कर लो एक बार, बिल्कुल ठीक है ना। लास्ट क्वेश्चन आज का क्या कह रहा है, बिल्कुल ध्यान सुनना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। अगर आपके एग्जाम में आएगा, मुझे पता है बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होंगे जो कि केवल इस क्वेश्चन के लिए जो है इस वीडियो को देख रहे हैं। कौन कौन बच्चा केवल इस क्वेश्चन के लिए मेरी वीडियोस को देखने आया है अभी, मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, ध्यान सुनना। A straight highway leads to the foot of the tower, एक स्ट्रेट हाईवे है जो कि टावर तक पहुंचता है, ठीक है, इस तरीके से। A car at a man standing on the top of tower, तो एक मान, मान आदमी खड़ा होने के बाद मान लो ये इस ए पॉइंट पे आता है, ठीक है, टावर के ऊपर आदमी खड़ा हो रहा है तो ए पॉइंट पे आ गया, ए, ठीक है, बी और सी पॉइंट पे उसने एक कार को ऑब्जर्व करा जो डिप्रेशन तीस डिग्री का, ठीक है, तो तीस डिग्री का डिप्रेशन बनेगा, ठीक है, तो ये हो गई horizontal line, ठीक है, तो तीस डिग्री का एंगल बना रहे हैं यहाँ पर इस तरीके से, थर्टी डिग्री, ठीक है। Which is approaching the foot of tower, अब एक गाड़ी जो है तेजी से आगे बढ़ रही है इस तरीके से, ठीक है, और छः सेकंड के बाद मान लो या इस पे पॉइंट, अ, डी पॉइंट पे गाड़ी पहुंच जाती है। अब जो बन रहा है वो सिक्सटी डिग्री का एंगल बन रहा है, तो अब जो डिप्रेशन में कितना होना है सिक्सटी डिग्री का बन रहा है, ठीक है। Find the time taken by the car to reach the foot. D से लेकर बी तक पहुँचने के लिए कितना समय लगता है वो हमें निकालना। देखो वैसे ध्यान रखना, मैथमेटिक्स में टाइम का, स्पीड का कोई रोल नहीं होता, केवल डिस्टेंस लंबा, इस चैप्टर में खास करके डिस्टेंस का रोल है। तो हम वही कोशिश करेंगे कि ट्रायंगल के अंदर हम लोग ट्रायंगल के डिस्टेंस को कवर करेंगे, स्पीड्स और टाइम से मतलब नहीं। फिर भी लिख दो यहाँ पर मैं, तो देखो सी डी की बात करें, सी से लेकर डी तक की अगर मैं बात करूँ तो मान लो लेट मैंने मान लिया यूनिफॉर्म स्पीड जो है, मैंने मान लिया स्पीड जो है वो कार की एक्स मीटर पर सेकंड, ध्यान सुनना, तो स्पीड एक्स मीटर पर सेकंड हो गई। टाइम कितना लगा, टाइम लगा छः सेकंड सी से डी तक आने के लिए, तो डिस्टेंस कितना होगा, डिस्टेंस मतलब सी डी कितना होगा, डिस्टेंस होता है स्पीड मल्टीप्लाई बाय टाइम, जो कि हो गया सिक्स इंटू एक्स, जो कि सिक्स एक्स हो गया, तो डिस्टेंस आ गया सिक्स एक्स, तो ये सिक्स एक्स निकल के आ गया। ठीक है, अब बात करते हैं बी से लेकर डी तक की, ध्यान सुनना, बी से डी तक स्पीड वही रहेगी, यूनिफॉर्म है एक्स मीटर पर सेकंड, टाइम मान लो टी, ये निकालना में टी सेकंड लगता है, तो डिस्टेंस कितना आ गया बी डी, डिस्टेंस आ गया बी डी हमारे पास स्पीड मल्टीप्लाई बाय टाइम, तो बी डी निकल के आ गया एक्स टी, एक्स टी निकल के आ गया, कितना आ गया एक्स टी निकल के आ गया। और मान लो ए बी को मैंने हाइट को एच मैंने मान लिया है। बोलो बात समझ में आ रही नहीं आ रही? बहुत सिंपल है, मुझे स्पीड से क्या लेना देना भाई, मुझे डिस्टेंस से क्या, टाइम से क्या मतलब, मुझे सिर्फ डिस्टेंस से मतलब, तो मैंने डिस्टेंस से नहीं, डिस्टेंस निकाल लिया इससे, अब मैं इसको मिटा रहा हूँ तो क्या मेरा काम हो गया, बस इतना ही काम था स्पीड से। अब वैसे कर रहे थे वैसे करना है, दो राइट एंगल ट्रायंगल ढूंढना, अपना काम खत्म। पहला काम बोलेंगे इन ट्रायंगल, बोलो ए बी डी पे काम करेंगे, ठीक है, तो ए बी अपॉन पे बी डी कितना आएगा, तो P upon B tan sixty निकल के आ गया, ठीक है। अब ए बी एच है और बी डी एक्स टी है, टेन सिक्सटी होता है रूट थ्री, ठीक है, तो एच आ गया एक्स टी रूट थ्री निकल के, इसको यहीं पर अभी छोड़ देते हैं, ठीक है। दो triangle in triangle A B C पे काम करेंगे, बड़ा ट्रायंगल, तो ए बी अपॉन पे बी सी कितना आएगा, तो P upon B again tan thirty degree निकल के आ गया। अब ये एच है और बी सी कितना है, बी सी है सिक्स एक्स प्लस में एक्स टी, ये हो गया हमारे पास वन अपॉन पे रूट थ्री, ठीक है। तो सिक्स देखो एक्स प्लस में एक्स टी आ गया एच रूट थ्री। अब यहाँ पर ध्यान से सारे बच्चे देख रहे हैं, ठीक है, एक्स कॉमन कर लो तो सिक्स प्लस में टी आ गया और एच कितना है X T root three multiply by root three, ठीक है। अब एक्स से तो एक्स खत्म हो गया, ठीक है, तो सिक्स प्लस में टी आ गया थ्री टी के बराबर और टू टी सिक्स आ गया, और हम बोल सकते हैं टी जो है वो थ्री सेकेंड निकल के आ गया। इसका मतलब बी से लेकर डी से लेकर बी तक पहुँचने के लिए उसको तीन सेकंड का समय लगने वाला है। अब बताओ जो बच्चा इस क्वेश्चन के लिए यहाँ पर आया था क्या उसको मजा आया, आनंद आया? तो इस तरीके से पूरा जो चैप्टर केवल पंद्रह ही क्वेश्चन थे और एक ही एक्सरसाइज थी, जो कि मेरे ख्याल से हमने बहुत ही अच्छे तरीके से सफलतापूर्वक इसे हासिल किया है। अब आप इसकी प्रैक्टिस कीजिए line by line. Main important क्या है कि आपको डायग्राम विजुलाइज करना है, उसको बनाना है, फिर आपको क्वेश्चन करना है, आपको टेबल याद होना चाहिए। तो अब किन किन बच्चों को अच्छे से चैप्टर समझ में आ चुका है मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ठीक है। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो क्या कर रहे हो? अगर आपको सच में वाकई में मेरा समझाना पसंद आया है, वीडियो को लाइक करके अपने सारे फ्रेंडों शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। अगर कोई डाउट निकल के आता आप मुझसे Instagram में पूछ सकते हो, Instagram की आईडी में डिस्क्रिप्शन में। और हाँ, Telegram channel है, सारे इंपॉर्टेंट pdf Telegram channel पे ही मैं आपको सेंड करता हूँ। और हाँ, एक और हमारे पास लिंक है ड्राइव के लिंक, सारे pdf आपको उसके अंदर भी मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो इतना ही। Thank you so much for watching. Hare Krishna.